भारत लाइब में आपका श्वागत है अब हम सेक्पुराज ले अंतरगत अरियरी पर्खंड के सनेया पंचायत में भावी परत्यासी और बरत्मान मुखिया गुडिया देवी पती पपूचे वहान जी के पास पहुंचे हुए हैं और इन्होंने पांच साल के कारिकाल में क् अबिकास किया आईए इन से मिलकर के जानते हैं परणाम सर परणाम बहुत बहुत धन्यवाद और आप लोगों के बीच में 2016 से 21 तक जो कार्ज का अलबिता है इसको आप लोगों ने भली बाती देखा है हमारे सनया पंचायत का जो छेत्र है काफी लंबा है जिसमने 14 गाउं आते हैं, 15 बाड है और काफी जादा लंबा एरिया है इसका छेत्रफल काफी बड़ा है और बिगत पांच बरसों के अंतरगत हर एक गाउं में, हर एक वार्डों में जो कार्ज हुआ है बहुत काफी मातरा में हुआ है फिर भी अभी तक सारे कार्ज पूरा नहीं हो पाया है क्योंकि छेतरफल बड़ा रहने के कारण और बिगत पिछले 15 सालों से पूरे पंचायत जो है वो गैपिंग था बहुत ज़्यादा गड़ा था उसको भरने में समय लगा है इसी बीच में करोना काल भी आ चुका था उस करोना काल के अंतरगत बहुत सारा काम पेंडिंग रहा लोग घर से नहीं बाहर निकल पाए उस समय भी मैं बिना अपने जान का प्रवा किये हुए पंचायत के अंतरगत जो करोना सेंटर बनाया गया था दिन और रात में वहाँ पर जाके बारा बारा अब जरात तक लोगों का सुरच्छा लोगों के लिए जो विवस्था करना था वो किया और देखा बाकी कार्जों के बारे में आप खुद फिल्ड में जाकर देख सकते हैं बहुत सारे कार्जों ऐसे हैं जो कि आप चहां सोच भी ने सकते हैं उतना बहतर काम हुआ है और जो बाकी है आने वाला समय जो है इस चुनाव के बाद हम लोग तुरंट फरारेटी में लेके करेंगे इस वार तो कोरोना को लेकर के दिक्कत हुआ लेकिन आपको क्या लगता है कि एक वार फिर से फिर से पांच साल का सत्ता आपको जनता हाथ में दे सकती है 2022 से लेकर के 2036 तक पांच साल का कारिकल आपको फिर से समालने के लिए आपके हाथ में जनता देगी निश्ची तौर पर जनता मालिक है और सारा फैसला उनके हाथों में है और सारे जनता निर्णे ले चुके हैं और सोच रहा हैं निश्ची तौर पर कि जो पांच सालों में विकास हुआ है निश्चित तोर पे इन्हें और एक मौका देना चाहिए बहुत सारे यह ऐसी योजनाय है जो अभी धरातल पे नहीं आई है और ये पांच साल के अंतरगत उसको धरातल पे लाके लोगों के हर एक जंजन तक विकास को पहुचाना है निश्चित तोर पे जनता मुझे मौका देने का मन बना लिया है भरपूर सहयोग जनता का मिल रहा है भरपूर अशिरवाद उन लोगों का मिल रहा है इसमें कहीं कोई संकोच नहीं है, निश्चित तौर पे मैं उन लोगों का भी सारे असिरवात को लेते हुए उन लोगों का सारा कार जरूर पूरा करूँगा जैसे की पांच साल में आपने कहा कि पंचायत एक गड़ा था, उस गड़ा को आप भरने का काम किये तो वो गड़ा भी कितना भरा और अगले पांच साल में क्या वो पूरा हो पाएगा निश्ची तोर पे गड़ा का जो इंटर लेवल प्लीन्थ होता है सारा कम्प्लीट हो चुका है जिस प्रकार से हम लोग एक भवन का निर्मान करते हैं और उसका बेस मजबूत पीलर जो खड़ा किया जाता है वो मजबूत बेस पीलर हो चुका है अब भवन बनाने में यह वाला पांच साल में जनता के पीछे जो भी बोलने का है उनका कुछ बोलने का जगा नहीं बचेगा निश्ची तोर पे जो उनका विकास बाकी है समय से पहले निश्ची तोर पे पूर्ण कर लिया जाएगा तो इस वार फिर से आपकी सरकार बनेगी और आप मुख्या पधेतु चुने जा सकते हैं ऐसे आपकी संभावना है और यदि जो आप चुने जाएंगे तो अगले पांच साल में जैसे इंद्रा अबास हो गया रासनकार्ड हो गया और सरकारी योजनाओं के लाव से बहुत धन्यवाद ऐसे सवालों जो आपने किया है सबसे पहले आपको यह जनकारी होना चाहिए बाई मेडिया के माध्यम से और लोगों को यह जनकारी मैं देना चाहता हूँ आपके माध्यम से यह संदेश पहुचाना चाहता हुँ कि जो पिछले 15 साल के अंतरगत जिस गाउँ जिस टोले में वैसे घरीब परिवार जिनको घर और जो आवास नहीं मिला था इस पान साल के अंतरगत काफी संक्या में जो उन्होंने बिगत 15 सालों में नहीं किया उससे ज्यादा ये पान साल में आवास मिला है और निशित तोर पे बहुत सारे ऐसे लोगों का नाम सूची म जो भी 20 साल का जो है सारा रिकोर्ट के तोड़ कर ये पान साल में लोगो को आवास मिलना है रही बात रासन काड का काफी संख्या में रासन काड भी बना है बहुत सारे लोगों का भी जो बाकी है ये चुनाओ के बाद देसंबर से जैसे कार्चाल सुरू होगा और बहुत जल्द मतलब 6-1 साल 6 महेना से 1 साल की अंतरक थी वो रासनाहट जो लेने लाइक भेघती हैं निस्च तोर पे मिले गा और जिन को जो चाहिए आवाज जिन को जुनको जो लेने लायक्तो बहुत काफी संख्या में और यह आप निस्ची तोर पे जान लिजिए कि जो लेने वाले ब्यक्ति है उंको निस्ची तोर पे मिलेगा इसमें कोई संकोच नहीं है और किनी का कोई बिना भेदभाव का सारा काम देखा जा रहा और किया जा रहा है धन्यवाद हम से जुड़ने के लिए